नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल शास्त्री स्वागत करता हूं आपका। दोस्तों आज हम चर्चा करेंगे वृषभ लग्न के अंदर केतु की महादशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतरदशा का किस तरह का परिणाम आपको देखने को मिलेगा। सरल तरीके से कम शब्दों में बताने जा रहा हूं आपको वृषभ लग्न के अंदर क्या इफेक्ट्स होंगे केतु के। अगर कुंडली के अंदर केतु कारक है तो आपको पॉजिटिव फल मिलेंगे, इसी प्रकार अगर मारक है तो आपको नकारात्मक फल मिलेंगे। अब आप वो किस तरह से पता करेंगे वही मैं आपको बताने जा रहा हूं। सबसे पहले समझ लीजिए वृषभ लगन, लगन में दो, पहले भाव में दो, तो समझ लीजिए वृषभ लगन की कुंडली हुई। अब केतु देव बारह भाव में कहीं ना कहीं होंगे, किस भाव के अंदर वो किस तरह का परिणाम देंगे, कहाँ अच्छा कहाँ बुरा, यही मैं बताने जा रहा हूँ। तो देखिए, जैसे अगर वो वृषभ राशि में है तो नीच के हो जाएंगे, अच्छा फल नहीं मिलेगा जातक को। मिथुन राशि के अंदर भी अपने मित्र राशि में है पर यहाँ पे वो नीच के माने जाते हैं, तो दूसरे भाव में भी वो अच्छा फल नहीं देंगे वृषभ लगन के अंदर। तीसरे भाव में शत्रु राशि में होने के कारण परिश्रम को दर्शाता है, तो अच्छा फल नहीं मिलेगा जातक को। चौथे भाव में भी शत्रु राशि में होने के कारण जातक को अच्छा फल नहीं। पांचवें भाव में अपने मित्र राशि होने के कारण जातक को फायदा होगा। छठे भाव में अपनी मित्र राशि में है पर त्रिक भाव में होने के कारण जातक को फायदा नहीं। सातवें भाव में ऊंच के होने के कारण वृश्चिक राशि में ऊंच के, तो यहाँ पे जातक को फायदा होगा। आठवें भाव में ऊंच के तो हो जाते हैं पर त्रिक भाव है तो खराब फल मिलेगा। नवम भाव में मित्र राशि में होने के कारण फायदा मिलेगा जातक को मकर राशि में, और इसी प्रकार कुंभ राशि में भी जातक को फायदा होगा मित्र राशि होने के कारण। कारण ग्यारहवें भाव में मीन राशि के अंदर वो अच्छा परिणाम देते हैं और यहाँ पे वो कारक भी होते हैं, तो यहाँ पे भी ग्यारहवें भाव में फायदा देंगे और बारहवें भाव में त्रिक भाव में होने के कारण जातक को फायदा नहीं मिलेगा। तो जहां जहां मैंने क्वेश्चन लग, जहां जहां मैंने क्रॉस लगाया है वहां पे वो अपना नकारात्मक फल देंगे और जहां मैंने टिक लगाया वहां पे आपको वो फायदा मिलेंगे। केतुदेव छठे, आठवें, बारहवें भाव में त्रिक भाव है, जैसे मेष राशि में है बारहवें भाव में, छठे भाव में तुला राशि में, आठवें भाव में मीन राशि में, इन तीनों भाव में वो अच्छा परिणाम बिल्कुल भी नहीं देंगे। अपनी दशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतरदशा में जातक को बहुत नकारात्मक फल देखने को मिलेंगे। और खासतौर से अपनी नीच राशि में वृषभ और मिथुन राशि में यहाँ पे केतुदेव अपना दुष्परिणाम बहुत ज्यादा जातक को देंगे। तो आप अब समझ गए होंगे कि केतु की महादशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतर दशा में आपको किस तरह के परिणाम मिलेंगे, किस भाव में बैठ के वो किस तरह के परिणाम देंगे। अब कैसा होगा, देखिए लगन में अगर बैठ गए मानसिक रूप से हताश, निराश, स्वास्थ्य अच्छा नहीं जातक को। दूसरे भाव में बैठने के बाद परिवार से, कुटुंब से दिक्कत, सेविंग नहीं होगी जातक की, मानसिक रूप से परेशान, अपनी वाणी से अपने काम बिगाड़ लेने वाला। तीसरे में छोटे भाई बहनों से दिक्कत, बहुत परिक्रम के बाद, बहुत परिश्रम के बाद जातक को फायदा नहीं, मानसिक रूप से हानि। चौथे भाव में मकान वाहन बनाने का योग बनेगा पर ले नहीं पाएंगे, बहुत मेहनत करने के बाद जब जाके योग बनता है और जातक को बहुत हानि होती है, जातक को हर चीजों में रुकावटें होती हैं, माता और पिता के साथ भी संबंध अच्छे नहीं। पांचवें भाव के अंदर पढ़ाई अच्छी करता है जातक, पढ़ाई करने के बाद जातक को योग अच्छा बनता है और अपनी पढ़ाई से जातक को आकस्मिक धन लाभ भी होता है। छठे भाव में पेट्स को लेकर दिक्कत, गुप्त शत्रु, मानसिक रूप से हानि, कोर्ट कचहरी, परेशानी दर्शाता है। सातवें भाव में जातक को पत्नी का फायदा, पार्टनरशिप में फायदा, आकस्मिक धन लाभ और पत्नी के बाद जातक को फायदा। अगर पति है तो पत्नी और पत्नी है तो पति, उसके बाद जातक का भाग्योदय होता है। आठवें भाव में कष्ट, एक के बाद दूसरी बाधा का नाम नहीं लेती, दुर्घटना, परेशानी, मानसिक रूप से हानि, ऑब्स्टेकल्स क्रिएट होते हैं। नवम भाव में मकर राशि में होने के कारण जातक को आकस्मिक धन लाभ, भाग्य का साथ, विदेश यात्रा, धार्मिक किस्म का पूर्ण रूप से जातक को फायदा। दसवें भाव में जातक मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा, यश कीर्ति प्राप्त करता है अपने बिजनेस या नौकरी या रोजगार में। इनकम जातक की अच्छी होती है, प्रमोशन के लाभ मिलेंगे और समाज में भी जातक को फायदा और एक से दो काम को संभालता है, यानी इनकम जो होगी जातक की दो सोर्स होंगे इनकम के। ग्यारहवें भाव में भी केतु अच्छा फल देंगे, लाभ देंगे जातक को। हालांकि यहाँ पे मित्रों या दोस्तों से थोड़ी कटपट कर सकते हैं, पर उसके बाद भी जातक को फायदा होगा, आकस्मिक धन लाभ होगा जातक को। बारहवें भाव में हानि को दर्शाते हैं, मानसिक पीड़ा, मानसिक रूप से परेशानी, थोड़ा आध्यात्मिक किस्म का होगा व्यक्ति पर, फिर भी मानसिक रूप से परेशान, मेडिकल चीजों पे खर्चा और यहाँ पे भी केतु दिक्कत देंगे। तो वृषभ लग्न के अंदर केतु की जो महादशा होगी, किस भाव के अंदर किस तरह के परिणाम वो क्या होंगे, वो मैंने आपको बताने की कोशिश करी। केतु अगर कारक है तो अच्छा फल देंगे, मारक है तो खराब फल देंगे। अब आपको देखना है किस भाव में है केतु, किस राशि में है, चलित कुंडली में क्या महत्व है या चलित कुंडली में भी सेम है उसकी प्लेसमेंट केतु की, नवमांश में क्या स्थिति है, किस ग्रह के साथ युति है, किस ग्रह से दृष्ट है और षडबल में क्या स्थिति है। यही तमाम जानकारी के बाद आप पूर्ण रूप से समझ पाएंगे कि वृषभ लग्न के अंदर जो केतु की जो महादशा है, अंतर्दशा है, प्रत्यंतरदशा है, उसका परसेंटेज कितना होगा। अगर वो सकारात्मक फल है तो वो क्या परसेंटेज है और नकारात्मक फल भी अगर दे रहे हैं तो वो किस परसेंटेज में देंगे। तो दोस्तों सरल तरीके से कम शब्दों में बताने की कोशिश करी वृषभ लग्न के अंदर केतु का फल। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।